दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष हिंदी विषय में एक नई क्लास को लेकर हाजिर हूं, एक नए चैप्टर को लेकर हाजिर हूं, जिसमें आज हम बात करेंगे वाक्य की Kramabaddhata से संबंधित सवालों के बारे में। जी हां दोस्तों, आज हमारा 45वां दिन है और लगातार दोस्तों इतने दिनों से सीरीज को मैं लेकर चल रहा हूँ और लगभग 1500 से ज़्यादा अभी तक दोस्तों आपको सवालों को हल करा दिया गया है। तो अगर आप इसके माध्यम से तैयारी करते हैं तो आपको पता चल पाएगा कि किस चैप्टर में आपकी पकड़ कितनी अच्छी बन पाई है। देखिए इस तरह के सवाल परीक्षा में बहुत सारे आते हैं, तो ढेर सारे सवाल आज मैं लेकर आया हूं और आपको यहां पर क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ वाक्य बनाना है, उनका सीक्वेंस सेट करना सीखना है, ये आप ध्यान देंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं। याद रखिएगा अभी हमारे प्लेटफॉर्म से हिंदी इंडिविजुअल के अलावा कई सारे विषय के फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट हो रहे हैं, जिसके बारे में आप इंक्वायरी यहां से कर सकते हैं या हमारा हेल्पलाइन नंबर है, यहां पर कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। किताबें भी दोस्तों आ चुकी हैं, सैंपल के तौर पर किताब दिखा रहा हूं आपको, तो आप इन किताबों को भी दोस्तों यहां से परचेज कर सकते हैं हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से, या फिर अमेजन, फ्लिपकार्ट, हर जगह दोस्तों किताब अवेलेबल है। आप जहां से चाहें कंफर्टेबल हो वहां से आप परचेज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, एक एक सवालों को ध्यान से पढ़िएगा और जवाब दीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। चलिए आ जाइए, पहला सवाल लिख रहा है दोस्तों, यहां पर लिख रहा है कि 1 से लेकर 17 तक आपको क्या करना, लगातार एक जैसे सवाल है, आपको क्या करना, सिर्फ और सिर्फ सीक्वेंस बनाना। जैसे एग्जांपल दे रहा हूं, कई बार क्या करता है कि पहला और अंतिम कथन एक समान दे देता है, जैसे यहां पर य र ल व चार पॉइंट दे रहा है, आपको इन चारों को सीक्वेंस में सेट करना है, ठीक है। अब जैसे ऐसा सोचते थे जवाहरलाल नेहरू तो सेट नहीं होगा, तो यहां पर जब आप सेट करेंगे तो क्या मिलेगा, यहां पर मिलेगा आपको, आप लाइन सेट करना सीखे, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू विदेश में शिक्षा प्राप्त करके, यानी पहला वाला पॉइंट हम र कर सकते हैं, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू विदेश में शिक्षा प्राप्त करके कि भारत का हो नहीं सकता, ऐसा सोचते थे कि, ऐसा यानी यह वाला पॉइंट आएगा, फिर उसके बाद सोचते थे कि यानी ल वाला पॉइंट आ जाएगा, और अंतिम में ऐसा सोचते थे कि भारत की समस्या इतिहास को बदलकर हल होगी, तब जो है अंतिम वाला पॉइंट आ जाएगा, यानी जो सही उत्तर बनना चाहिए वो क्या बनना चाहिए दोस्तों, र य ल व, र य ल व दोस्तों आपका सही जवाब बनना चाहिए। तो र य ल व क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है, अभी जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे मैं कुछ शॉर्टकट तरीके आपको बताऊंगा, परीक्षा में ज्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा, आप तुरंत के तुरंत अपना उत्तर दे पाएंगे, ठीक है। पहले धीरे धीरे चीजों को सीखते चलिए, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है, उसी तरह से आपको सेट करना, लिख रहा है बाल मृत्यु की दर अत्यधिक थी वर्तमान शताब्दी दशकों से पूर्व के प्रारंभिक। अब देखिए सेट करना कैसे सेट करेंगे, पहले क्या ले सकते हैं, ठीक है। अब के से सेंटेंस तो शुरू नहीं होगा, सिंपल सी बात है, यानी ये तो पक्का नहीं पहले होगा, ठीक है। दर्शकों से पूर्व यहां भी नहीं सेट हो रहा दोस्तों। वर्तमान शताब्दी आप ले सकते हैं, वर्तमान शताब्दी, वर्तमान शताब्दी के प्रारंभिक, वर्तमान शताब्दी के प्रारंभिक दशकों, दर्शकों से पूर्व, प्रारंभिक दर्शकों से पूर्व बाल मृत्यु की दर क्या थी दोस्तों, अत्यधिक थी। ये देखिए एकदम लाइन सेट हो गया आपका, तो र व ल य, ये आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा। र व य ल, नहीं ल य होगा ल। यहां देखिए य ल है, जल्दीबाजी मत करिएगा नहीं उत्तर गलत हो जाएगा। ल य करिएगा, ल य, र व ल य, ये आपका सही जवाब हो गया। आसान आसान से तरीके हैं दोस्तों, इसको करते चलिए। तीन चार पांच सवाल जाते जाते मैं आपको भी टेक्निक भी समझा दूंगा, ठीक है। आगे देखिए सवाल क्या कर रहा है, लिख रहा आस्था उत्पन्न नहीं हो सकती। अगला लिख रहा है नित्य प्रति बदलता रहेगा तो, तो यदि कानूनों का प्रारूप उनके प्रति जनता में। अब देखिए सवाल यहां शुरू कहां से किया जाए, तो आप देखिए शुरुआत के क्या हो सकते हैं दोस्तों, शुरुआत हो सकता है कहां सर, यदि से शुरुआत हो सकता है। यदि कानूनों का प्रारूप, यदि कानूनों का प्रारूप नित्य प्रति बदलता रहेगा तो, नित्य प्रति बदलता रहेगा तो उनके प्रति जनता में, उनके प्रति जनता में आस्था उत्पन्न नहीं हो सकती, ठीक है। यानी ल र व य, ये आपका क्या बना, एक सीक्वेंस बना, और यही आपका यहां पर क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो ल र व य यहां पर दिख रहा है, देखिए यहां पर य व दिया है, तो जल्दीबाजी बिल्कुल मत करिएगा, आराम आराम से सवालों को सेट करना सीखे। तो ऑप्शन नंबर फोर यहां पर क्या हो जाएगा, सही जवाब। आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ सवालों पर और चर्चा करते हैं, ठीक है। आगे लिख रहा दोस्तों, तब धर्म और ईश्वर को भूलकर हम जब हमारी किसी का शोषण करने पर तुल जाते हैं, भावनाएं दूषित हो जाती हैं। अब देखिए, अब सर अभी आप कब से कर रहे हैं कि मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, ट्रिक बताऊंगा, सर ट्रिक बता तो दीजिए। चलिए ट्रिक मैं आपको बताता हूं, एक छोटा सा ट्रिक समझिएगा, मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए वाक्य का जो प्रारंभ होता है और वाक्य का जो अंत होता है, आपको आरंभ और अंत पर फोकस करना है, ठीक है। अंत हमेशा किससे होता है दोस्तों, आप जानते हैं अंत में हमेशा पूर्ण विराम वाले शब्द आते हैं, जिसके जहां पर जाके आपका वाणी जो है दोस्तों, जो आप वाक्य प्रयोग करते हैं, ठीक है, जो वाक्य में आप जिन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं उनके तारतम्य टूट जाते हैं। जैसे मैं कहूं मेरा नाम Nitin Gupta है, तारतम्य यहां क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है, मेरा से शुरू हो रहा है और है पर क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है। तो याद रखिएगा उसी प्रकार से देखा जाए तो यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा भूल कर हम इस पर तो वाक्य समाप्त नहीं हो सकता, हमारी पर भी वाक्य समाप्त नहीं हो सकता। समाप्त कहां हो सकता है, या तो तुल जाते हैं पर समाप्त हो जाता है, या दूषित हो जाती है पर समाप्त हो जाता है, यही दोनों में से एक होगा। तो थोड़ा सा ट्रिक आपने पकड़ा ना कि देखिए पक्का सर एक और दो तो बिल्कुल नहीं होगा, एक और दो तो बिल्कुल नहीं होगा, यानी देखिए जी इस पर समाप्त नहीं होगा, इस पर समाप्त होगा तो अंतिम में य या र का जहां जहां ऑप्शन, अंतिम में यह हो नहीं सकता, हो नहीं सकता और र भी नहीं हो सकता, मतलब तीसरा वाला ऑप्शन तो एकदम से गलत है। अंतिम में चाहे ल होगा चाहे वह होगा। अभी यहां तक इस सवाल तक हमने आपको यहीं तक सिखाया, आगे बढ़ते जाइए, चुटकी में जाते हुए दोस्तों आप सवालों को हल कर लेंगे। आइए देखिए क्या लिख रहा है, देखिए अब यहां पर आपको सेट करना क्या करेंगे दोस्तों, तो आप कर सकते हैं शुरुआत जब हमारी, जब हमारी भावनाएं दूषित हो जाती हैं, जब हमारी भावनाएं दूषित हो जाती हैं तब धर्म और ईश्वर को भूलकर हम किसी का शोषण करने पर तुल जाते हैं, हम किसी का शोषण करने पर तुल जाते हैं, यानी र व य ल, ये आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। तो र व य ल यानी ऑप्शन नंबर एक आपका सही जवाब हो गया। कहानी पकड़ लिया, देखिए अंतिम में ल आके गिरा है, ठीक है।
और वही चीज हमने सीखने का यहां पर प्रयास भी किया था। बस ऐसे ही दोस्तों चीजों को लेकर चलना है, समझना है, ऑटोमेटिक सब कुछ मिल जाएगा। आइए आगे देखते हैं और सवाल करिए, ध्यान से करिए, कोई दिक्कत नहीं है। सुनिए फिर से वही करते हैं दोस्तों। यहां पर लिख रहा है कि वह किसी की परवाह भी न करती थी, लोगों ने उसके ऊपर पर उसका मान मन साफ था और अनेक प्रकार का लांछन भी लगाए। ठीक है, तो याद रखेगा। अब यहां पर सेट करिए, क्या सेट हो सकता है दोस्तों, फिर से आइए, मैंने आपको क्या समझाया था दोस्तों, मेरी बातों को ध्यान में रखिएगा। वाक्य में दो बातें को ध्यान रखना है, वाक्य का आरंभ कहां से हो रहा है और वाक्य का अंत कहां से हो रहा है। अगर आपने ये दो पॉइंट पकड़ लिया तो बीच के पॉइंट अपने आप सही हो जाएंगे। ठीक है, अब देखिए यहां पर क्या हो सकता है, अंत तो हमेशा दोस्तों कहां होगा, याद रखेगा जहां तारतम्य समाप्त होगा। और तारतम्य समाप्त वाला क्या लग रहा है, देखिए यहां पर और आ गया, तो ये तो वाक्यों को जोड़ने का काम कर रहा है, वाक्य तो यहां समाप्त हो नहीं सकता है, मतलब अंतिम में ल हो ही नहीं सकता है, ऊपर भी नहीं हो सकता है, लगाए भी नहीं सकता। और एक ही चीज आपको दिख रहा है कि अंतिम में क्या हो सकता है, यह वाला हो सकता है, यह अंतिम में हो सकता है। क्यों? क्योंकि तारतम्य में ही समाप्त हो रहा है। तो याद रखिए जहां पर यह लास्ट में हो ना उसको चूज कर लीजिए। और अंतिम में यह कहां पर दिख रहा है, यहां पर, और बाकी जगह पे तो है ही नहीं, यानी पक्का है कि दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर उत्तर नहीं होगा, ऑटोमेटिक एक नंबर उत्तर कर लीजिए। सर ये तो आपने बिना पढ़े मतलब कैसे कर दिया? अरे बिना पढ़े सिखा तो रहा हूं, अभी आगे तीस सवाल जाते जाते तक में भैया आप भी सीख जाएंगे, एकदम हंसते मुस्कुराते पढ़ते। देखो थोड़ा समय देना पड़ता है, नया टॉपिक है, आज तक मैं इस टॉपिक के ऊपर कभी क्लास नहीं दिया, और यूट्यूब पर भी जाके आप चेक करेंगे ना तो ऐसे टॉपिक पर आपको क्लास नहीं मिलेंगे जनरली। ठीक है, यहां पे मैं सिखा रहा हूं और आपने देखा ना अभी तो हम लोगों ने इसे पढ़ा भी नहीं और उत्तर लगा दिया। सर कैसे पता कि यही उत्तर सही है? नहीं पता, मैं तो मेथड पे जा रहा हूं, हो सकता है उत्तर कुछ बदल जाए, लेकिन आइए ट्रिक तो लगाते हैं अपना। देखिए क्या हो जाएगा, पहले कह रहा र लगा लीजिए, लोगों ने उसके ऊपर, लोगों ने उसके ऊपर अनेक प्रकार के लांछन भी लगाए, पर उसका मन साफ था, पर उसका मन साफ था और वह किसी की परवाह भी न करती थी। तो हो गया सेट। देखिए यहां पर अच्छे से सेट तो हो रहा है कि र व ल य, ये बिल्कुल सही जवाब है, लिख तो रहा है कि र व ल य एकदम सही जवाब है। ठीक है, तो आपको ढूंढना क्या दोस्तों, आपको आरंभ और अंत पर फोकस करना है। जिस दिन आरंभ और अंत आपने सीख लिया उस दिन आपको कोई रोकने वाला नहीं भैया, सब कुछ आप सही कर ले जाएंगे। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अगला लिख रहा है भारतीय समाज से। आ जाइए, हमको सर ने क्या सिखाया है, सर ने सिखाया कि ऐसे सवालों में एक आरंभ पर ध्यान दीजिएगा और एक अंत पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले अंत पे दीजिएगा, बाद में आरंभ पे दीजिएगा। ठीक है, तो क्या लिख रहा है, भारतीय समाज से, यहां से तो अंत हो नहीं सकता है, ये तो अंत हो नहीं सकता, ये अंत वाली बात नहीं है। अंधकार मिट सकता है, यहीं पर अंत हो सकता है, क्योंकि तारम यहीं पर क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है। भाई वाक्य देखो, ही पे कभी समाप्त होते हुए वाक्य देखा है आपने? कभी ऐसा वाक्य देखा जहां पर बातें ही पर समाप्त हो रही हो? नहीं। तो सर ये भी नहीं हो सकता है। राजा राम मोहन राय का विश्वास था कि यही भी नहीं हो सकता है, यानी पक्का है कि अंत में क्या आएगा सर, अंत में र आएगा। तो ढूंढ लो यहां से अंत में र कहां पर आएगा। सर ऑप्शन नंबर तीन को बिल्कुल नहीं हो सकता, लेकिन अब तो फंसा दिया। देखिए र र र कहां दे दिया, तीनों में दे दिया। चलो कोई बात नहीं, ऐसे सवाल भी देखने को मिलते हैं। दूसरा तरीका सर ने क्या बताया था, अंत जब फिट कर लो तो आरंभ को फिट करो, और आरंभ को कैसे फिट करोगे, आओ फिट कराते हैं। भारतीय समाज से अंधकार मिट सकता है, भारतीय समाज से अंधकार मिट सकता है, ऐसे किया जाए या फिर यहां से उठाया जाए सवालों को अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा ही। राजा राम मोहन राय का विश्वास था कि अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा ही भारतीय समाज से अंधकार मिट सकता है, ठीक है, ऐसे कर सकते थे ना। तो देखो यहां पर क्या हो जाएगा, राजा राम मोहन राय का विश्वास था, यानी वह वाला जो आ रहा है दोस्तों ये पहले होगा। तो आप एक बार चेक करो कि स्टार्टिंग में वह आना चाहिए और अंतिम में र आना चाहिए, यही उत्तर है, यही उत्तर है, ठीक है। तो देखिए यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, स्टार्टिंग में क्या आना चाहिए, वह आना चाहिए और अंतिम में र आना चाहिए। तो देखिए यहां तो स्टार्टिंग में आ रहा है यानी उत्तर नहीं हो सकता, यहां स्टार्टिंग में ल आ रहा है ये भी उत्तर नहीं हो सकता, यहां स्टार्टिंग में वह आ रहा है ये उत्तर हो सकता है, मतलब बिल्कुल सही है। उत्तर क्या बनना चाहिए, पहले व फिर ल फिर य फिर र। एक बार आप चेक कर लीजिए क्या ये सही लिख रहा है कि गलत लिख रहा है। पढ़िए, राजा राम मोहन राय का विश्वास था कि अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा ही भारतीय समाज से अंधकार मिट सकता है। ये एकदम अच्छे से सीक्वेंस यहां पर सेट हो रहा है और यही ऑप्शन नंबर फोर इस सवाल का क्या हो सकता है दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब हो सकता है, ठीक है। एकदम आराम आराम से चलिए, कोई जल्दीबाजी नहीं, मैं सब कुछ सिखाऊंगा आपको। आइए फिर से देखिए, आइए फिर से वही चीजें ध्यान दीजिए आप दोस्तों। वाक्य, वाक्य में क्या ध्यान देना है, वाक्य में आरंभ की बातें ध्यान देनी है और अंत की बातें ध्यान देनी, ठीक है। आइए देखते हैं दोस्तों, करा जिसका जितना सिक्का दरकार होता है, अच्छा तो लाखों मन चांदी की जरूरत हो, अच्छा देश के लिए, और उतना यदि सुभी चांदी बनाया जाए, ठीक है, सुभी चांदी बनाया जाए। चलिए आइए देखते हैं, ट्राई करते हैं पहले क्या। देखिए यहां पर कहां पर अंत हो सकता है, ठीक है। तो आपको लगा सर यहां पर अंत होता है पर हो सकता है और जरूरत हो पर हो सकता है या बनाए जाए पर भी हो सकता है। सर ये तीनों लाइन ऐसा दिखने में लग रहा है कि जहां से अंत हो सकता है। चलो अंत नहीं पकड़ पा रहे हो तो आप आरंभ को देख लो कि यहां से चीजें शुरू कहां से हो सकती हैं। तो सर शुरू तो लग रहा है कि यहीं से, क्योंकि आपने डिसाइड किया ना कि तीन से अंत हो सकता है, तो शुरू कहां से हो सकता है, शुरू यहां से हो सकता है। तो शुरुआत में क्या होना चाहिए, शुरुआत में ल होना चाहिए, ऐसा आपका मानना है। अपना उत्तर जरा ढूंढो, कहां दिया शुरुआत में ल। अरे सर ये तो ऑप्शन नंबर एक में दिया शुरुआत में ल, क्या यही सही उत्तर है? कोशिश करते हैं, आइए मिलान करते हैं। जैसे ही आपको अपना उत्तर मिल जाए ना, आप इसी के आधार पर रखकर इसे पढ़ लीजिए। मन सेटिस्फाई हो जाए तो समझ लीजिए उत्तर सही है, और मन सेटिस्फाई नहीं हो रहा तो उत्तर आपका गलत है। आइए रख के पढ़ते हैं। करा देश के लिए जितना सिक्का दरकार होता है, ठीक है, उतना यदि सभी उतना यदि सभी चांदी बनाया जाए, सभी नहीं सभी करेगा, उतना यदि सभी चांदी का बनाया जाए तो लाखों मन चांदी की जरूरत हो, ठीक है। एकदम अच्छे से सेट हो गया, मतलब पक्का है सर कि उत्तर आपका यही होगा, बिल्कुल यही होगा उत्तर। अरे आप चीजों को सीखिए। देखिए मैं नहीं कह रहा हूं कि आप चार पांच वीडियो देखिए तब आप इस तरह के सवालों को हल कर पाएंगे। मैं कह रहा हूं आप सिर्फ आज का वीडियो देखिए, आज के ही वीडियो में पढ़ते पढ़ते हम लोग क्या करेंगे, इतनी तेजी से सवालों को हल करना सीख लेंगे कि आप विश्वास नहीं करेंगे कि नितिन सर ने इतना गजब का सिखा दिया, ठीक है। आइए हल कराते हैं आपको। लिख रहा है यदि आप सॉरी, आप हिंदी में अवश्य ही, आइए समझते समझिए बातों को। वाक्य में क्या समझाया मैंने आपको कि वाक्य का आरंभ कहां से होता है और वाक्य का अंत कहां से होता है, ठीक है। अब अवश्य ही पे तो वाक्य समाप्त नहीं होगा, ध्यान में भी नहीं समाप्त होगा, रखेंगे तो में नहीं समाप्त होगा। समाप्त कहां हो सकता है दोस्तों? समाप्त इस तीसरे वाले लाइन में हो सकता है, ल वाले लाइन में, ठीक है, कि उच्च श्रेणी के अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो याद रखिएगा अंतिम में ल आना चाहिए। अब देखिए ऑप्शन नंबर तीन में अंतिम में ल नहीं है, यानी ये वाला ऑप्शन तो गलत है, बाकी तीन हो सकते हैं। शुरुआत वाली लाइन टच करिए कि शुरुआत कहां से हो सकता है, तो पढ़िए, यदि आप हिंदी में अवश्य ही, अच्छा, उपर्युक्त सभी बातों का ध्यान, अच्छा, यदि आप रखेंगे तो, आइए एक एक रख के हम दोस्तों चेक कर लेते हैं। मेरे हिसाब से लग रहा है दोस्तों, एक बार चेक करिए, आप हिंदी में अवश्य ही, आप हिंदी में अवश्य ही उच्च श्रेणी के अंक प्राप्त कर सकते हैं। ये देखिए यहां से ना अगर हम य के बाद ल वाली लाइन को जोड़ दें, आप हिंदी में अवश्य ही उच्च श्रेणी के अंक प्राप्त कर सकते हैं, तो इसको हमको, ये तो अधूरा वाक्य थोड़ा सा बन गया क्योंकि ल अंतिम में था तो ल के पहले यह हो सकता है, ल के पहले यह हो सकता है। ढूंढिए कहां पर है, ल के पहले यहां पर वह दिया है तो ये गड़बड़ हो सकता है, ल के पहले वह दिया है, ल के पहले यह दिया है, मे भी दोस्तों उत्तर ही हो सकता है। जैसे उत्तर नजर आए ना तब आप सवालों को मिलाइए। देखिए र को पहले रखिए, उपर्युक्त सभी बातों का ध्यान, ध्यान यदि आप रखेंगे तो, ध्यान यदि आप रखेंगे तो आप हिंदी में अवश्य ही उच्च श्रेणी के अंक प्राप्त कर सकेंगे। और मिल गया हमें हमारा सही जवाब, मिल गया हमें हमारा सही जवाब। बहुत हंसते मुस्कुराते करिए, देखिए बहुत एक्सपीरियंस के आधार पर दोस्तों मैं इन चीजों को बता रहा हूं, आप इससे आसान तरीका नहीं ढूंढ पाएंगे इसे हल करने का। अभी आपको महसूस हो रहा होगा कि सर थोड़ा तो लग रहा है टाइम, अरे आप पहली बार प्रैक्टिस भी तो कर रहे हैं तो थोड़ा समय दीजिए। देखो टाइम बिल्कुल नहीं लगेगा, आप चिंता मत करो, टाइम की चिंता बिल्कुल मत करो, आप खाली सीखने की चिंता करो यहां पर, ठीक है। तो याद रखेगा। चलिए आइए फिर से अगले सवाल में देखते हैं दोस्तों। यहां वाक्य में क्या ध्यान देना है, एक तो आरंभ का ध्यान रखना है, दूसरा वाक्य में अंत का ध्यान रखना है। पढ़िए क्या लिख रहा है, करा महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से, यहां अंत तो नहीं हो सकता, वैष्णव धर्म अपने यहां भी अंत नहीं हो सकता, युग में अंत नहीं हो सकता, अंत कहां हो सकता दोस्तों, तीसरे वाले लाइन में अंत हो सकता है, स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया, ठीक है। तो याद रखिए अंतिम में ल आना चाहिए, और अंतिम में ल कहां है, ये तीन में है। आइए इसके पहले कौन सा लाइन सेट कर दिया जाए तो काम हो सकता है, स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया, गुप्त साम्राज्य के युग में स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया, या फिर वैष्णव धर्म आ, अपने स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया। इसके पहले र वाली लाइन देखिए खूब अच्छी से बैठ रही है, वैष्णव धर्म अपने स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया, यानी इसके पहले हम अगर ल के पहले र लगा दे तो गजब का उत्तर बन सकता है। एक बार देखिए ल के पहले र वाला ऑप्शन कहां, यहां पे दिख रहा है, बाकी यहां पे तो नहीं है, यहां भी नहीं है। तो एक बार इस पे हम ट्राई करते हैं कि उत्तर सही बैठ रहा है कि नहीं। खाली इस लाइन पे फोकस करिए, एक उत्तर निकालने के बाद तब लाइन फोकस करिए, या तो प्रारंभ पे आप ढूंढ सकते हैं या तो उसके ठीक पहले वाली लाइन को भी सेट करके उत्तर निकाल सकते हैं। आइए इस पे सेट करते हैं। पहले यह रहेगा, महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से गुप्त साम्राज्य के युग में वैष्णव धर्म अपने स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया। बिल्कुल परफेक्ट लाइन बैठ रहा है दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि आपको उत्तर बदलने की जरूरत है यहां पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो इस नौवें सवाल का बिल्कुल दोस्तों सही जवाब नजर आ रहा है, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा एक काम किया गया, यहां पर ऐसे सवालों में एक चीज और ध्यान दीजिए, कभी-कभी हो सकता है थोड़ा सा टेक्निकल सवाल आपको मिल जाए, थोड़ा सा टेक्निकल, तो एक एक काम और किया करिए। देखिए मैंने यहां पर नियम जब बनाया, ठीक है, तो मैं आपको अपनी कहानी बताता हूं। कुछ दिन पहले जब इस चैप्टर पर मैं प्रैक्टिस कर रहा था तो बड़ा टाइम लग रहा था, तो टाइम लगते लगते मुझे लगा कि यार बच्चों को मैं ऐसा क्या बताऊं कि बच्चे जल्दी जल्दी उत्तर ढूंढना शुरू कर दें। तो मैंने अपने साथ दो रास्ते ढूंढे। एक तो मैं हमेशा सवालों में हमेशा अंत का ही देखता था, क्योंकि वहां पर तारतम्य समाप्त होता था और समाप्ति को ढूंढना काफी आसान होता है। शुरुआत कहीं से हो सकता है, शुरुआत को ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो मुझे एक चीज नजर आया कि यार हम पहले अंत को ढूंढें, फिर अंत को देखिए, अभी अभी एक दो सवाल में आप देखें कि अंत के ठीक पहले वाला मैं ढूंढ रहा था, फिर मुझे ये लत लगने लगा कि अंत के पहले वाला अगर हम सेट कर दें तो हम जल्दी से सवाल का उत्तर पहचान सकते हैं। लेकिन कुछ सवाल ऐसे में मिले जहां टेक्निकल चीजें आ गई समझ में, और उस टेक्निकल चीजों की वजह से ऐसे आपको महसूस होगा कि ये सही है, लेकिन कई बार उत्तर गलत भी हो सकता है। मतलब ये जो सामने दिख रहा है ये उत्तर भी आपका गलत हो सकता है। सर कैसे? इसीलिए नितिन सर ने आपको बार बार लिख रहे हैं कि यहां पर एक आरंभ दे रहे हैं, ठीक है। आप हमेशा अंत के बाद पहले का भरे मिलान कर लीजिए, लेकिन आरंभ की बात जरूर से करिए। बिना आरंभ के आप सवाल को क्लियर मत होने दीजिए, ठीक है। तो आरंभ कहां से हो सकता है दोस्तों? देखिए समझिएगा, आरंभ कहां से हो सकता है? आरंभ हो सकता है यहीं से दे दे, महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से, ठीक है। जो हमने यहां पे लिखा कि महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से, यहां वाला लाइन में क्या लिखा था, यह, यह के बाद वह गुप्त साम्राज्य के युग में वैष्णव धर्म अपने स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया। एक बार दूसरी लाइन को हम लोग पढ़ के देखते हैं, वाली लाइन लिख रहा गुप्त साम्राज्य के युग में, ठीक है, वैष्णव धर्म अपने महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया। यह भी तो सही हो सकता है। बहुत बात बात को ध्यान समझिएगा। अगर मैं यहां पर कर दूं व, र, य और ल, तो याद रखिए इसमें क्या गलत है। एक बार फिर से आप सेट करिए। देखिए इसीलिए टेक्निकल जवाब दे रहा हूं मैं आपको, और परीक्षा में ऐसे सवालों पर लोग क्लेम करने पहुंच जाते हैं। हो सकता है बहुत सारे बच्चों को जल्दीबाजी लग रहा हो कि सर ये ऊट पटांग चैप्टर है, छोड़ो यार, इस तरह का सवाल आएगा तो हम अपने हल कर लेंगे। भैया समय दो, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। नितिन सर की बुद्धि अगर आपके पास चली गई ना तो ऐसे चुटकी में सवाल हल करना सीख जाओगे, क्योंकि जब भी परीक्षा में इस तरह के सवाल आते हैं तो कम से कम पांच सवाल एक साथ देता है, पांच सवाल, और वहीं पर आपका टाइम खत्म होता है। और मैं आपको टाइम बचाना सिखाऊंगा, ठीक है। अभी आप मेरी बात खाली ध्यान से सुनिए, ठीक है। इसको सेट करिए। यहां पहले वाले ऑप्शन को भी दोस्तों हम सही कर सकते हैं, जरा इसको देखिए, सेट करिए। पहले वह बोलिए गुप्त साम्राज्य के युग में वैष्णव धर्म अपने महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से स्वर्ण युग में प्रवेश कर गया। भाई इसके बाद ये, अगर इसके ठीक पहले ये वाली लाइन जोड़ दें तो भी तो सही नजर आ रहा है। सर ऐसे में क्या किया जाए, क्या सही होगा? सही ये होगा कि आप हमेशा क्या करिए, आरंभ पे अपना विचार दीजिए, ठीक है। आरंभ किससे हो सकता है? आरंभ जिससे हो सकता है, कौन सा लाइन परफेक्ट है? ये कहता है वह से आरंभ किया जाए, कहता है यह से आरंभ किया जाए। आइए आरंभ के ऊपर चर्चा करते हैं। देखिए महत्व एवं प्रचार की दृष्टि से यहां से यहां से ठीक करना सही है या गुप्त साम्राज्य युग में यहां से शुरुआत करना सही है? आप ईमानदारी से बताओ। हम कह रहे हैं आपको लगा ना दोनों उत्तर सही है। आप आप ईमानदारी से दोस्तों केवल विचार करो, आपका मन क्या कहता है। क्या कोई वाक्य यहां से इस वाले लाइन से शुरू किया जाए तो अच्छा है या इस वाले लाइन से शुरू किया जाए तो अच्छा है? सर एक साम्राज्य की बात हो रही तो मुझे लगता है कि गुप्त साम्राज्य के युग से बात अगर हम शुरू करें तो ज्यादा बेहतर है। मतलब यह वाले से नहीं, अगर वह वाले से शुरू करें तो ज्यादा बेहतर उत्तर है। यानी इस सवाल का ज्यादा सही उत्तर कौन सा हो सकता है? एक नंबर वाला जवाब हो सकता है। यह होता है टेक्निकल चीज। नहीं सीखोगे बार बार परीक्षा में गलत होगा और फिर आपको पछतावा होगा कि यार किसी ने हमें सिखाया नहीं कि इस चैप्टर को कैसे हल करें। ये सब ऐसे टॉपिक हैं, आप भारत में किसी भी कोचिंग में कहीं भी जाकर पढ़ लो, कोई भी टीचर आपको इस पर कोई कॉन्सेप्ट देने वाला नहीं है, समझाने वाला नहीं है। लोग दे देंगे अरे अपने मन से कर लो, ये तुम लोग हल कर लो अपने मन से, ठीक है। इस तरह की बातें होती हैं, आप चीज़ों को सीखो, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ऐसे में मैंने आपको सिखाया कि ऑप्शन नंबर दो सही होते हुए कैसे अंत आते आते गलत हो गया और ऑप्शन नंबर एक यहां पर कैसे सही हो गया। अगर आप इन आरंभ पर ध्यान नहीं दोगे तो पक्का है कि परीक्षा में गलतियां होंगी, बार-बार गलतियां होंगी, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। आइए फिर से ध्यान दीजिएगा, मैं इसीलिए बार-बार बोर्ड पे दोस्तों दो शब्द जरूर लिख रहा हूं, आरंभ और अंत, बहुत जरूरी है आपके लिए ये आरंभ और अंत। थोड़ा सा ध्यान भंग हुआ कि सवाल गया, पेपर में भी देखिए जैसे सवाल आए ना तुरंत आरंभ और अंत डाल दीजिएगा और तुरंत अपने हाथ से कलम चला दीजिएगा। देखिए आइए देखते हैं कैसे होगा। लिख रहा आपसे एक भीख मांगता हूं, ठीक है, यहां भी समाप्त हो सकता है लेकिन र पे तो बिल्कुल नहीं समाप्त हो सकता, छोड़कर देखिए आपको लग रहा होगा क्या क्या मैं किसी वाक्य को यहां समाप्त कर सकता हूं? नहीं। क्या यहां समाप्त कर सकता हूं? नहीं। क्या यहां समाप्त कर सकता हूं? नहीं। कहां समाप्त कर सकता हूं? मांगता हूं पर, यानी अंत में क्या होगा सर? पक्का है कि अंत में यह होगा, अंत में यह होगा। जहां यह नहीं हो काट दो, यानी ये वाला अंत में र दिया है गलत हो जाएगा, यहां अंत में ल दिया है गलत हो जाएगा। अब कितना ऑप्शन बचा? फिफ्टी फिफ्टी का गेम आ गया। ऐसे देखते ही दो उत्तर गलत हो गया, अब केवल दो ही में से आपको चुनाव करना है। अब क्या करें सर? अब अंत को छोड़ के प्रारंभ को टच कर लो। प्रारंभ क्या कर रहा है? ये कह रहा है व से स्टार्ट किया जाए, कह रहा है र से स्टार्ट किया जाए। आप खाली उस पर ध्यान दे दो। ये कह रहे हैं व से ना व वाला पढ़ लो, व में हाँ कभी किसी के सामने हाथ ना फैलाने के, अच्छा, और ये क्या कह रहे हैं आज मैं, ठीक है। एक बार सेट कर लेते हैं, दोनों लाइन पढ़ लेते हैं। मान लीजिए हम पहले दो वाला ही पढ़ लेते हैं, कभी किसी के सामने हाथ न फैलाने के अपने क्षत्रिय धर्म को छोड़कर, भाई फैलाने के के बाद क्षत्रिय धर्म छोड़ करके वह के बाद ल का कोई सेटिंग ही ठीक तरह से नहीं मजा आ रहा है। पहले पढ़ लीजिए, कभी किसी के सामने हाथ न फैलाने के अपने क्षत्रिय धर्म को छोड़कर आज मैं आपसे एक भीख मांगता हूं, ठीक है। थोड़ा सा इसको पढ़िए अब पहली वाली लाइन यहां से, आज मैं कभी किसी के सामने हाथ न फैलाने के अपने क्षत्रिय धर्म छोड़कर आपसे एक भीख मांगता हूं। मुझे लग रहा है दोस्तों ये ज्यादा बेहतर उत्तर है। आप र से शुरुआत करिए, यहां से दोस्तों स्टार्टिंग करिए, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। यहां से आपको स्टार्ट करने की जरूरत है और यहां पर आपको एंड करने की जरूरत है। अगर आपने इतना पहचाना तो उत्तर फटाफट हो जाएगा। अभी कुछ देर में इतना सिखा दूंगा कि आपको लिखना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट स्टार्ट एंड लिखिए, आपको उत्तर आ जाएगा। अंतिम में आपको क्या देना है, शुरुआत र से करना है और अंत य पे करना है, बस यहीं से आप जानिए, ठीक है। तो इसको इस तरह याद रखिएगा। आगे बढ़िए ग्यारहवें सवाल पे, बहुत ध्यान से देखिएगा। चलिए अभी एक दो सवाल में हम लोग लिख लेते हैं वाक्य, ठीक है, वाक्य लिख लेते हैं और यहाँ पर आप स्टार्ट लिख लीजिए, ठीक है, सॉरी आरंभ लिख लीजिए, अंत लिख लीजिए, ठीक है, आरंभ और अंत। हमने क्या सिखाया दोस्तों, यही सिखाया। अब देखिए कहाँ, देखिए इन तीन पॉइंट पे तो समाप्त नहीं हो सकता, तो समाप्त कहाँ हो सकता है, समाप्त हो सकता है यह, यानी पहले वाली लाइन पे यहाँ हिस्सा, एक हिस्सा रहे हैं, यहाँ समाप्त हो सकता है। तो अंतिम में क्या आना चाहिए, यह आना चाहिए। देखिए इनमें से कोई नहीं है तो होगा नहीं, हो सकता है ये भी हो, ठीक है, इसमें थोड़ा डाउट लगा दीजिए, स्टार लगा दीजिए। ये र वाला तो बिल्कुल नहीं होगा, यानी यहां से हो सकता है। शुरुआत कहां से किया जाए, इसने भी कहा कि ल से शुरुआत किया जाए, इसने भी कहा ल से शुरुआत किया जाए, मतलब पक्का हो गया कि ल से ही शुरू होगा, यानी प्रौढ़ों के सम्मान के लिए। ये बात सही है कि सर आरंभ कहां से हो सकता है, ल से हो सकता है। अब देखिए, अब दोनों चीजें आपको यहां दिख गया, तो एक काम करिए ना, आप पूरा वाक्य एक बार सेट कर लीजिए। पढ़िए क्या लिख रहा है दोस्तों, लिख रहा है आरंभ। अगर हम इसको पहले वाले को पकड़े तो क्या हो जाएगा, लिख रहा है प्रौढ़ों के सम्मान के लिए, सम्मान के प्रौढ़ों के लिए सम्मान भी हमारी चिर सम्मानित और वृद्धजनों का लिहाज परंपरा का हिस्सा है, यह भी सही हो सकता है। इसके आधार पर पढ़िए, अब इसके आधार पर लिख रहा है प्रौढ़ों के लिए सम्मान, सम्मान और वृद्धजनों का लिहाज, वृद्धजनों का लिहाज भी हमारी चिर सम्मानित परंपरा का एक हिस्सा है। देखिए चिर सम्मानित के बाद दोस्तों, यानी वह के बाद यह वाला ज्यादा बेहतर बैठ रहा है। आप एक बार पढ़ेंगे तो दिखेगा कि वह के बाद यह, वह के बाद दोस्तों यह कहां दिख रहा है, वह के बाद यह यहां पे दिख रहा है, ठीक है। तो ये दोस्तों मुझे लगता है कि इस सवाल में जो परफेक्ट एक आंसर जो नजर आ रहा है दोस्तों, क्या हो सकता है इस सवाल में, फिलहाल ऑप्शन नंबर तीन ज्यादा बेहतर नजर आ रहा है, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यानी शुरुआत तो ल से होगा, लेकिन यह के ठीक पहले क्या आना चाहिए दोस्तों, वह वाली लाइन रख दीजिए तो ज्यादा बेहतर होगा। और एक नंबर में यहां र दे दिया है, ठीक है, इसलिए क्या हो गया, गलत हो गया। तो आप वाक्यों को बिठाना सीखिए, धीरे धीरे अभी समझ में आ जाएगा, आज के क्लास में आएगा, घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। तो इस सवाल में क्या हो गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल करते हैं। लिख रहा है किसी प्रकार की माया लोभ, ठीक है। आइए अब हम अब हम डायरेक्ट दोस्तों अब वाक्य आरंभ अंत नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट लिखने का प्रयास करेंगे। देखिए यहां पर आरंभ हो नहीं सकता, यहां पर आरंभ अंत नहीं हो सकता, यहां पर अंत हो सकता दोस्तों। तो एंडिंग पॉइंट क्या है दोस्तों, एंडिंग पॉइंट आएगा ऑप्शन नंबर ये ल वाला पॉइंट, यानी तीन नंबर वाली जो लाइन है वो आएगा, ठीक है। तो अंतिम में देखिए एंडिंग पॉइंट ल आ रहा है, देखिए यहां पर ल है नहीं, यहां पर ल है नहीं, मतलब पक्का है कि ये दो आपका जवाब नहीं हो सकता। शुरुआत शुरुआत वाला पॉइंट देख लीजिए क्या हो सकता है। शुरुआत पॉइंट में कह रहा है कि या तो यह होगा या तो र होगा, दो चीज दे रहा है। यह किससे होगा, कह रहा है किसी प्रकार की माया या लोभ, और इसमें कह रहा है र से, र से यानी यहां से, सज्जन पुरुष से। एक एक करके चेक कर लेते हैं। यहां से पढ़िए र वाली लाइन को, लिख रहा है सज्जन पुरुष किसी प्रकार की माया या लोभ से दूर होकर, लोभ से दूर होकर, ये बहुत अच्छा सेट हो रहा है, लोभ से दूर होकर अपनी अलग पहचान बनाते हैं, लोभ से दूर होकर, यानी पक्का है कि यह के बाद क्या होगा दोस्तों, वह होगा, और वह के बाद क्या होगा, ल होगा, यानी उसके पहले पक्का क्या होगा, र ही होगा, यानी र य व ल, ये आपका बेहतर आंसर बन गया। धीरे धीरे सीखते जाइए। देखिए एंडिंग पॉइंट लिया, फटाक से उत्तर आ गया। आप समय अभी देखिएगा, दो मिनट बाद समय देखेगा, सवालों की स्पीड बढ़ जाएगी, आपकी खुद की स्पीड बढ़ जाएगी, ठीक है। आइए, तो यहां पर क्या हो गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक इस सवाल का सही जवाब हो गया। चलिए फिर से आगे बढ़िए दोस्तों, लिख रहा है यहां पर समझिए एंडिंग पॉइंट कहां हो सकता है, तो आवश्यकता है यहां पर दोस्तों एंडिंग पॉइंट हो सकता है, तो अंतिम में ल आना चाहिए। अंतिम में ल देखिए आप दो ऑप्शन में आया नहीं, केवल यहीं पर आ रहा है और यहां आ रहा है, ठीक है। आइए एक एक के आधार पर चेक कर लेते हैं। पहले के आधार पर चेक कर लिए, पहले र कहां आ रहा है, भोजन एवं पानी, भोजन एवं पानी की भांति भांति नींद भी शरीर की एक आधारभूत आवश्यकता है, एकदम अच्छे से सेट हो गया। लेकिन उसके बाद भी हम एक लाइन और पढ़ लेते हैं, यह वाली लाइन को, ठीक है। लिख रहा है नींद भी शरीर की भांति, नींद भी शरीर की, शरीर की भोजन एवं पानी, शरीर की भोजन पानी लग रहा है गलत है, तो ये उत्तर है नहीं, यही आपका जवाब मिल गया, यानी ऑप्शन नंबर एक क्या हो गया इस सवाल का सही जवाब। टाइम मिलाओ पहले, फटाफट टाइम मिलाओ कि सर स्पीड बढ़ रही है या घट रही है, या अभी कभी तुरंत टाइम मिलान कर लो आप, ठीक है। आओ आगे देखते हैं। देखो लेखिका ने एंडिंग पॉइंट हो नहीं सकता, को हो नहीं सकता, एक बार सोचा हो नहीं सकता, उसे शहर ले जाए और उसे पढ़ाए, ठीक है। यहां पर एंडिंग पॉइंट हो सकता दोस्तों, एंडिंग पॉइंट यहां पे हो सकता है, यानी अंतिम में र आना चाहिए। दो ऑप्शन तो ऐसे ही गलत है, यानी एक और तीन में से एक जवाब होगा। आइए एक तीन में से जवाब होगा तो उत्तर देखते हैं क्या होगा। पहले पहले को सेट देख लीजिए, फिर इसको यह देखिए लाइन से, लेखिका ने, लेखिका ने एक बार सोचा, सोचा कि वह, वह लहमा को शहर ले जाए और उसे पढ़ाए। अच्छी लाइन है, इसको सेट कर लीजिए। बार वह लिखा है ना, एक बार सोचा लेखिका ने, एक बार सोचा लेखिका ने, बस यही गड़बड़, लेखिका ने एक बार सोचा, ये आपका बनेगा, यानी अपने आप उत्तर क्या दिख गया, ऑप्शन नंबर एक दिख गया, ठीक है। टाइम मैच कराओ भैया, टाइम मैच कराओ। देखो स्पीड पहले से बढ़ रही कि नहीं बढ़ रही, और मेरी बातें आपके दिमाग में घुस रही कि नहीं घुस रही, ये भी देखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा है कमजोर और अव्यवस्थित एंडिंग पॉइंट नहीं हो सकता, घटना एंडिंग पॉइंट नहीं हो सकता, था वाला एंडिंग पॉइंट हो सकता है। सवाल यहीं पे खत्म होगा, यानी अंतिम में ल आना चाहिए। यहां अंतिम में वह दिया, यहां अंतिम में वह दिया, यहां कुछ नहीं है, यहां ल दिया है, यानी उत्तर क्या होगा, यही होगा।
उत्तर क्या होगा, ये होगा। सर सवाल को बिना पढ़े उत्तर कर दिया, कर दिया उत्तर, सवाल आप पढ़ो, मैं चल रहा हूं आगे, ठीक है। मैंने आपसे कहा ना कि मैं आपको तेज करूंगा, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए मिड पॉइंट पे आ गया, पंद्रह सवाल मैंने आपका बेस बनाने में लगा, अगला पंद्रह सवाल ऐसे हवा में आप उड़ाओगे, घबराओ मत, बस खाली ध्यान से देखते जाओ, ठीक है। देखिए Study91 के प्लेटफॉर्म से हिंदी इंडिविजुअल की दोस्तों बैच स्टार्ट हो चुके हैं, आप आइए इस बैच को ज्वाइन करिए, जबरदस्त बैच है भाई, पूरी दुनिया गोल गोल चक्कर मार लोगे, कोई मतलब नहीं है। ट्रेलर चल रहा है, ट्रेलर, और सोचो ट्रेलर इतना अच्छा है तो पिक्चर कितनी अच्छी होगी, ठीक है। तो एक मौका दीजिए Study91 को, जुड़िए, ज्यादा परेशान मत होइए। हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए, बैच ज्वाइन कीजिए दोस्तों, इससे बेहतर आपको कुछ मिलने वाला नहीं है, ठीक है। आइए चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा और उत्तर हल करिए, ठीक है। लिख रहा प्रजातंत्र और समाजवाद की जड़, एंडिंग पॉइंट नहीं, भीमराव अंबेडकर ने एंडिंग पॉइंट नहीं, संविधान देकर एंडिंग पॉइंट नहीं, सुदृढ़ कर दी एंडिंग पॉइंट हो सकता है। बोलो हाँ या ना, जबरदस्ती नहीं ना थोप रहा हूं आपके ऊपर, हाँ या ना ये बताओ। नहीं सर आप बिल्कुल सही कर रहे हैं, यानी वह वाला आएगा पॉइंट, तो याद रखिएगा र हो नहीं सकता, यानी तीन नंबर तो पक्का नहीं है, बाकी में से हम ऑप्शन ढूंढ लेते हैं। आइए एंडिंग पॉइंट के बाद क्या करना, शुरुआती पॉइंट देखो, एक करा कि ल से शुरुआत किया जाए, यानी भारत को प्रथम संविधान देकर, ठीक है, यहां से शुरुआत किया जाए। कुछ ने कहा कि र से किया जाए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, हो सकता है। कुछ ने कहा य से किया जाए, य से मतलब प्रजातंत्र और समाजवाद की जड़। सर शुरुआत य से तो कभी हो ही नहीं सकती, नहीं हो सकती, तो इसको हटाओ लाइन से, ठीक है। बचा केवल दो ऑप्शन अपने पास कि सर चाहे ल से चाहे र से, वाक्य बना लो फटाफट, ठीक है। पहले वाला बना लो, करा भारत को प्रथम संविधान देकर प्रजातंत्र और समाजवाद की जड़ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सुदृढ़ कर दी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सुदृढ़ कर दी। अच्छा ये वाला हो गया। दूसरा, दूसरे के आधार पर पढ़ लो, लिख रहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारत को प्रथम संविधान देकर प्रजातंत्र और समाजवाद की जड़ सुदृढ़ कर। देखो अंबेडकर ने सुदृढ़ कर दी, ये सही है कि जड़ को सुदृढ़ कर दिया, ये सही है। अब आप कहोगे सर सुदृढ़ हमेशा जड़ होता है, तो जड़ होता है तो यह के बाद वह आएगा, क्या आएगा, यह के बाद वह आएगा। और देखो यह के बाद वह कहां आ रहा है, यह के बाद ठीक बाद वह यहां पर आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर दो इस सवाल का क्या है, सही जवाब हो जाएगा। बहुत ध्यान से पढ़ो, हो गया सवाल हल, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। ऑप्शन नंबर दो इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ो, अगला सवाल देखो ध्यान से, लिख रहा है ले, लेकिन आज भी शिक्षा नारी, एंडिंग पॉइंट नहीं, साथ पे एंडिंग पॉइंट नहीं। लिख रहा है जिंदगी जा रही, जिंदगी जी जा रही है, जी रही है, हो सकता है एंडिंग पॉइंट। नारी शिक्षण की स्थिति में प्रगति तो हुई है, ठीक है, तो याद रखेगा प्रगति तो हुई है यहां भी। अब देखिए प्रगति तो हुई है लेकिन यहां जी जा रही है, तो एंडिंग पॉइंट दोस्तों यहां नजर आ रहा है, ठीक है, एंडिंग पॉइंट ल पे नजर आ रहा है, और ल कहां पर दोस्तों, केवल एक ही ऑप्शन में ल <laughs> नहीं है, बाकी सब में ल है, यानी याद रखेगा ये हो सकता है तीनों में से कोई, पहला भी हो सकता है, दूसरा भी हो सकता है, चौथा भी हो सकता है। आप शुरुआत देखिए कहां है, करा शुरुआत वह से कर लिया जाए, करते हैं। देखिए नारी शिक्षण की स्थिति में प्रगति हुई तो प्रगति हुई तो, और इसने कहा कि र से कर लिया जाए, साक्षरता के बढ़ते कदम के साथ। देखो मैच कराना पड़ेगा, आओ मैच करा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप देखिए किसी बहाने अगर मैच नहीं कराना चाहते हैं तो एक तरीका और है कि एंडिंग पॉइंट के ठीक पहले वाली लाइन को जोड़ के देख लीजिए। अब ल ल के पहले कह रहा र वाली लाइन को जोड़ लीजिए। आइए देख लेते हैं, साक्षरता के बढ़ते कदम के साथ अबला मात्र ही बनकर जिंदगी जी जा रही है। मजा नहीं आ रहा लाइन पे। एक ने कहा यह के साथ जोड़ के देखिए तो सेट हो जाएगा, लेकिन आज भी शिक्षित नारी अबला मात्र ही नारी अबला मात्र ही बनकर जिंदगी जी जा रही है, जी रही है, ये सही सेट हो रहा है। यानी सर पक्का हो गया कि ल के ठीक पहले वाली लाइन क्या है, यह है। अब ल के ठीक पहले कहां यह कहां पर है, तो यहां भी है और यहां भी है, मतलब यहां नहीं है तो ये उत्तर तो गलत हो गया। फिर से फिफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन आ गया। ठीक है, आइए अब देखिए क्या हो सकता है शुरुआत। अब एक काम करते हैं, इसी दो में पढ़ लेते हैं। वह, वह को लगा के पढ़िए, नारी व शिक्षण की स्थिति में प्रगति हुई है, प्रगति हुई है साक्षरता के बढ़ते कदम के साथ, नहीं सेट हो रहा है ऑप्शन नंबर दो, यानी अब जाहिर सी बात है एक ही ऑप्शन बचा चार, सेट करके देख लो सेट हो जाएगा। साक्षरता के बढ़ते कदम के साथ नारी शिक्षण की स्थिति में प्रगति तो हुई है, प्रगति तो हुई है, लेकिन लेकिन आज भी शिक्षित नारी अबला मात्र ही बनकर जिंदगी जी रही है। परफेक्ट उत्तर बन गया सर, ऑप्शन नंबर चार मिल गया हमें उत्तर। ऑप्शन नंबर चार इस सवाल का क्या हो गया, सही जवाब हो गया। फटाक से आपने देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल करते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब 18 नंबर से लेकर 30 नंबर में थोड़ा सा चेंज है यहां पर, ठीक है। अभी एक से लेकर 17 तक सवाल एक जैसे थे, 18 से 30 तक सवाल थोड़े से अलग है। यहां पर दोस्तों दो, दो लाइन आपके लिए पहले से सेट कर दिया गया, एक नंबर ये सेट किया गया है और एक अंतिम लाइन जो छठी लाइन ये सेट कर दिया। बीच के जो चार हैं, यानी अब एंडिंग पॉइंट आपको नहीं ढूंढना पड़ेगा, पहले से एंडिंग पॉइंट दे दिया है, बीच वाले सेंटेंस को गड़बड़ कर रहा है सर, ये तो फिरकी ले लिया हमारी, ये तो हमारी फिरकी ले लिया, हमने जो सीखा उस पर पानी फेर दिया। अरे कोई बात नहीं यार, फिर से कर लेंगे, क्या दिक्कत है, ये तो और भी आसान होता है। आओ सेट करना सिखाते हैं, पढ़ो जरा इसको, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है कि पहली लाइन और अंतिम लाइन को आपको चेंज नहीं करना है, केवल बीच की लाइन को आपको हेरफेर करना है। करा जिस समाज में बेहिता को, बेहिता को उसके बाद आपको सेट करना है अपितु नितांत असभ्यों का समाज है, तो इसको सर कैसे करें, नो चेंज, हम अपने फार्मूले में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे। हम पहले भी हमेशा एंडिंग पॉइंट ढूंढते थे, एंड वाले पॉइंट को, और कोशिश करते थे कि एंड के ठीक पहले क्या हो सकता है, और अभी भी हमारा ध्यान उसी पर रहेगा। आओ देखते हैं, अपितु नितांत असभ्यों का समाज है, इसके पहले क्या लगा सकते हैं दोस्तों, इसके ठीक पहले तो अब देखिए इसके ठीक पहले जो लगा, चाहे ल लगाओगे, चाहे व लगाओगे, चाहे य लगाओगे, चाहे ल लगाओगे, तो लगा के देखिए एक बार, ल लगाइए, लिख रहा है प्यार के स्थान पर यातना दी जाती हो अपितु, नहीं सेट हो रहा है, यानी सर ल तो पक्का नहीं होगा, ल वाला पक्का नहीं होगा अंतिम में, यानी एक दो सवाल आपके गलत हो गए। सर यह वाला चेक कर लीजिए, लिख रहा अकारण ही अग्नि की भेंट चढ़ा दिया जाता हो अपितु, जाता सेंटेंस खत्म होने के बाद अपितु को नहीं लगाते दोस्तों, यानी सर यह वाला भी नहीं हो सकता है। अब क्या किया जाए, वह वाला लगा के चेक कर लो, वह वाला, वह इधर लिखा है, ठीक है।
लिख रहा है सभ्यों का समाज नहीं, सभ्यों का समाज नहीं अपितु नितांत असभ्यों का समाज है। सर ये वाला तो सेट हो रहा है, यानी अंतिम में वह ढूंढ लो और अंतिम में वह कहां पर, ऑप्शन नंबर तीन में, यानी यही उत्तर होगा, पक्का है। अब आपको ना विश्वास हो तो आप पूरा का पूरा वाक्य सेंटेंस एक बार पढ़ के देख सकते हैं। पढ़ लीजिए, जिस समाज में बेहिता को प्यार के स्थान पर यातना दी जाती हो, यातना दी जाती हो, वह समाज निश्चित रूप से अकारण ही अग्नि की भेंट चढ़ा दिया जाता हो, अकारण ही अग्नि के भेंट नहीं सॉरी अकारण ही अग्नि के भेंट चढ़ा दिया जाता हो, वह समाज निश्चित रूप से निश्चित रूप से सभ्यों का समाज नहीं अपितु नितांत असभ्यों का समाज है। ये आपका सेट हो जाएगा, ऑटोमेटिक सेट होगा, बहुत छटपटाने की जरूरत नहीं। ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। लिख रहा है, पढ़िए ध्यान से, हमारा भविष्य तमाच्छन्न है। तमाच्छन्न मतलब क्या होता है, तमधन आच्छन्न, तम धन आच्छन्न, ठीक है, आच्छन्न। तम कहा जाता है दोस्तों अंधेरा को, ठीक है, और आच्छन्न कहा जाता है घिरा हुआ, घिरा हुआ या छाया हुआ, ठीक है। तो याद रखेगा, यानी अंधेरे से घिरा हुआ या अंधेरा छाया हुआ, ठीक है। तो हमारा भविष्य क्या है, तमाच्छन्न है, अंधेरे से घिरा हुआ हमारा भविष्य, ये पूछ रहा है। और इसके ठीक पहले आपको सेट करना है। आइए सेट करते हैं। तो अंतिम पॉइंट पकड़िए, सबका अंतिम देखिए, यहां पर अंतिम, यहां पर अंतिम, यहां पर अंतिम, यहां पर अंतिम। पहले यह ल को सेट करके देखिए क्या हो सकता है, ल, ल वाला लाइन यानी ये वाली लाइन, ठीक है। राष्ट्रीय सच्ची राष्ट्रीयता और जनतंत्र की ओर अग्रसर नहीं होते तब तक हमारा भविष्य तमाच्छन्न है। ये लाइन एक प्रकार से हो सकता है। चलिए यह को भी सेट करके देख लीजिए दोस्तों, यह को और धर्म को अपनी उचित मर्यादा में सीमित रखकर हमारा भविष्य तमाच्छन्न है। सीमित रखकर तमाच्छन्न है, गलत, यानी यह तो पक्का नहीं हो सकता। वह देखिए, वह में क्या लिख रहा है दोस्तों, गिरा नहीं देते जाति पाति के तारतम्य को हटाकर हमारा भविष्य तमाच्छन्न है। यह भी नहीं हो सकता, वह भी नहीं हो सकता। जब तीन ऑप्शन कट गए तो क्या बच गया, ऑप्शन नंबर एक ही बचा और पक्का है कि जवाब यही होगा। आप लगा के देख लो। हाँ, शुरू से हम लोग पढ़ते हैं, हमको समझ लेना चाहिए कि जब तक हम जोड़ो, जब तक हम अलग करने वाली छोटी छोटी दीवारों को गिरा नहीं देते, जाति पाति के तारतम्य को हटाकर और हटाकर और धर्म को अपनी उचित मर्यादा में सीमित रखकर सीमित रखकर सीमित रखकर सच्ची राष्ट्रीयता और जनतंत्र की ओर अग्रसर नहीं होते तब तक हमारा भविष्य तमाच्छन्न है। बन गई लाइन आराम से, बनी जाएगी, कहां जाएगी। अरे ये सब व्यवस्था है, इसको ऐसे ही सेट करते हैं, ऐसे ही पढ़ते हैं और बहुत ज्यादा नंबर आपको परीक्षा में गेन करने को मिलता है अगर आप इस तरह से पढ़ते हैं जैसे आपको सिखाया जा रहा है। आइए फिर से देखिए, लिख रहा है नष्ट हो रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं, हमें क्या सेट कर सकते हैं, अंतिम पॉइंट पकड़िए, यह दिया है, वह दिया है, र दिया, यह दिया, ठीक है। शुरुआत से सेट करते हैं, पहले यह को देखिए, लिख रहा है संघर्ष, अंतर्द्वंद और ताप जैसे नष्ट हो जाते हैं, नहीं ये तो पक्का नहीं है सर, लाइन में नहीं बैठ रहा है। और देखिए बैठ कर र को बैठाइए, र यानी इसको संवेदन इतना अवश्य था कि जैसे बर्फ की सिल के नष्ट हो रहे हैं, बर्फ की सिल के नष्ट हो रहे हैं, सर नहीं सेट हो रहा है र भी। आइए वह को सेट करिए, वह यानी कौन सी लाइन, ये तीसरी, ये चौथी वाली लाइन। सामने खड़े होने पर मुंह पर ठंडी ठंडी भाप लगती है, नष्ट हो रहे हैं। सर क्या लिखा है तमाशा, सर तीन तो मजाक मजाक में काट दिया, उत्तर क्या है, उत्तर चौथा होगा, जब तीन काट दिया चौथा ही होगा। चौथा वाला करा यह को लगा के देखिए, यह को लगाइए दोस्तों, यह को लगा, अच्छा यह तो हम पहले भी लगा चुके थे, संघर्ष अंतर्द्वंद और ताप जैसे नष्ट हो रहे हैं। चलिए हो सकता है दोस्तों, तो यह यहां भी था तो भाई इसको काटना उचित नहीं है, हो सकता उत्तर यह भी आ जाए क्योंकि यहां भी यह है यहां भी यह है। अब हमको क्या करना होगा, पहली वाली लाइन ढूंढनी पड़ेगी। आइए क्या लिखा है, सिर्फ एक धुंधला सा, कह रहा है वह लगा के देखिए, सिर्फ एक धुंधला सा सामने खड़े होने पर मुंह की ठंडी भाप लगती है। सिर्फ एक धुंधला सा के बाद सामने वाली लाइन ठीक है, नहीं ठीक है, ला मतलब हटाने के बाद भी बचा नहीं बेचारा, चल बसा। यहां देखो र वाली लाइन को लगाओ, लिख रहा है सिर्फ एक धुंधला सा संवेदन इतना अवश्य था कि जैसे बर्फ की सिल के, जैसे बर्फ की सिल के सामने खड़े होने पर मुंह पर ठंडी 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 भाप लगती है, वैसे ही हिमालय की शीतलता माथे को छू रही है और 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 संघर्ष अंतर्द्वंद और ताप जैसे नष्ट हो रहे हैं। एकदम परफेक्ट उत्तर है सर, ऑप्शन नंबर चार। क्या है ऑप्शन नंबर चार, यानी र व ल और य, याद रखेगा ये आपका क्या है दोस्तों, एकदम सही उत्तर है, इस सवाल का सही जवाब है। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब है, इसको ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला करिए। लिख रहा अन्य शासन प्रणालियों, यहां पे सेट करिए चाहे अंतिम से उठा लीजिए, अंतिम से ही उठाइए ज्यादा बेहतर रहेगा। राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है किसमें, कर व को लगा के चेक करिए। संगठन द्वारा आम जनता को राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है, हो सकता है यह भी हो सकता है। अगला लिख रहा है र को लगा के देखिए, र को यानी इसको की अपेक्षा संसदात्मक पद्धति राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है, नहीं र वाला तो नहीं सेट हो रहा है। ल को लगाइए, में दलों के राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है, यह भी नहीं सेट हो रहा है। यह को लगा के देखिए, अधिक अच्छी राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है, यह भी हो सकता है। यानी कोशिश कीजिए तो देखिए वह हो सकता है और यह हो सकता है, दोनों हो सकता है, अभी तक समझ नहीं है। शुरुआत देखिए, लिख रहा अन्य शासन प्रणालियों में, र को लगाइए, अन्य शासन प्रणालियों की प्रणालियों की अपेक्षा संसदात्मक पद्धति, ठीक बैठ रहा लाइन, ठीक बैठ रहा है ना। अन्य शासन प्रणालियों की अपेक्षा संसदात्मक पद्धति, यानी र आएगा पहले पे, यहां भी र पहले पे आ गया, यहां भी ल आ गया, यहां भी ल आ गया। आइए ल को लगा दीजिए। संसदात्मक पद्धति में दलों के, दलों के, अब इनका कहना है कि यह होगा, इनका कहना वह होगा, तो लिख रहा दलों के, दलों के अधिक अच्छी या फिर दलों के संगठन द्वारा आम जनता को, तो हमको लग रहा है दोस्तों दलों, दलों के अधिक अच्छी सेट करिए, अधिक अच्छी संगठन द्वारा आम जनता को, नहीं ये ये गड़बड़ जा रहा है दोस्तों, इसको एक बार सेट करिए फिर से। लिख रहा अन्य शासन प्रणालियों की अपेक्षा संसदात्मक पद्धति पद्धति में दलों के दलों के संगठन द्वारा आम जनता को अधिक अच्छी राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है। यानी ऑप्शन नंबर चार दोस्तों, ये आपका परफेक्ट जवाब दिख रहा है। बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा सा थोड़ा सा डिफिकल्ट बन रहा है, लेकिन अच्छे अच्छे सवालों का कलेक्शन दोस्तों, तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर फोर इस सवाल का क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला जवाब देखते हैं। लिख रहा है राष्ट्रीय जातीयता से, बहुत ध्यान से पढ़िए और बड़े बड़े सवाल आ चुके हैं और ये आपके हित के लिए ला रहा हूं। ठीक है, मैं चाहता तो बहुत आसान सवाल बना देता, है कि नहीं, लेकिन जरूरी है इस तरह के सवालों को देखना, तो याद रखेगा। ठीक है, लिख रहा राष्ट्रीय जातीयता से, अच्छा, और अंतिम में लिख रहा है राष्ट्रीय है, बहुत छोटा सा शब्द ले लिया है। ठीक है, और इस तरह के जब शब्द आ जाते हैं तो कंफ्यूजन तो होता ही है। आइए अंतिम पॉइंट पकड़िए, करा ल को सेट करिए। ल देखिए तीन पॉइंट में ल ल ल ही दे रहा है। चलिए ल को देख लेते हैं, जो एक साथ मानवीय और विशिष्ट ऐतिहासिक अनुभव तथा जाति दृष्टि से युक्त होने के कारण ही क्या है, राष्ट्रीय है, यानी ल हो सकता है। ल ल ल तीन है, एक करा य को देख लीजिए, प्रत्युत राष्ट्र या जाति के उन वास्तविक सक्रिय और गंभीर जीवन से है, राष्ट्रीय है, गंभीर जीवन से है, राष्ट्रीय है। सर मजा नहीं आया, यह तो पक्का नहीं होगा, मतलब ये तीन में से कोई एक उत्तर आपका बन सकता है। सर मुझे लगता है शुरुआत पे चर्चा कर लेते हैं। लिख रहा राष्ट्रीय जातीयता से, सेट करिए र को, राष्ट्रीय जातीयता से हमारा आशय एकदम सेट हो रहा है। राष्ट्रीय जातीयता से हमारा आशय केवल जातीय बाह्य गुणों और विशेषताओं से नहीं है, विशेषताओं से नहीं है, यहां तक हो गया। आगे लिख रहा है प्रत्युत राष्ट्र, नहीं, प्रत्युत राष्ट्र मजा नहीं आ रहा है इसके आगे, नहीं है, नहीं है के बाद क्या लगा सकते हैं, वो इसको चेक कर लेते हैं ना, र वाला तो सेट हो रहा था ना, र के बाद वह लगा लेते हैं। ठीक है, ये भी आपका गलत हो गया था तो र के बाद वह लगा लेते हैं। ठीक है, तो वही लिख रहा है दोस्तों, विशेषताओं से नहीं है, केवल उन लक्षणों से नहीं है जिन्हें हम परंपरा के नाम पर दोहराते चले आते हैं, दोहराते चले आते हैं। प्रत्युत राष्ट्र या जाति के उन वास्तविक सक्रिय और गंभीर जीवन से है, गंभीर जीवन से है, गंभीर जीवन से है जो एक साथ मानवीय और विशिष्ट ऐतिहासिक अनुभव तथा जातीय दृष्टि से युक्त होने के कारण ही राष्ट्रीय है। तो मुझे लग रहा है दोस्तों जो परफेक्ट जवाब आपका आ रहा है वो ऑप्शन नंबर दो पे आ रहा है। देखिए सवाल है और इन सवालों पर थोड़ा समय देना पड़ेगा। मैं इस चैप्टर को चाहता तो ना लेके आता, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को चैप्टर बड़ा बोरिंग नजर आता है, लेकिन मैं आपके बोर होने के लिए नहीं पढ़ाता, और मैं इसलिए भी नहीं पढ़ाता कि आपको अच्छा लगता है कि नहीं लगता। मैं इसलिए पढ़ाता हूं कि परीक्षा के लिए चीजें जरूरी हैं, आपको देखना चाहिए। आप नहीं देखते हैं मुश्किल आपके लिए है। कल आप सवाल को गलत करके आएंगे, फिर अपने आप जो है समझ में आ जाएगा कि हाँ सर हमने बहुत सारी गलतियां की, Nitin Sir ने पढ़ाया था तो हमने क्यों नहीं पढ़ा। चलो आओ देखते हैं। अंतिम में देखो, करा ही प्रभु को प्यारे हैं, ही प्रभु को प्यारे हैं, तो इसके आगे सेट करिए। पहले करा यह को सेट करके देखिए कि आदेशानुसार जीवन में लोकहित के कार्य ही प्रभु को प्यारे हैं, लोकहित के कार्य ही प्रभु को प्यारे हैं, हो सकता है। ये करा वह को सेट करिए तो वह यानी इस वाली लाइन को करने वाले जन ही आस्तिक जन हैं और वे ही प्रभु को प्यारे हैं, वे ही प्रभु को प्यारे हैं, यानी वह भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। यह तो हमने सेट कर लिया, ल को सेट करिए, करा तथा अपनी आत्मा, अपनी आत्मा में मिले हुए ईश्वर ही प्रभु को प्यारे हैं। नहीं, ईश्वर ही प्रभु को, ईश्वर प्रभु तो एक ही हो जाएगा, नहीं ल वाला तो पक्का नहीं होगा, मतलब इन्हीं तीन में से कोई एक होगा। अंत वाला देख लिया चेक करके, सेटिस्फाई है तीनों से, नहीं सेटिस्फाई हुई है तो काट दिया करिए ताकि उतने पे आपको ध्यान ना देना पड़े। अब हमको हमारे सामने तीन ऑप्शन है, पहले वाले ऑप्शन को चेक करिए, ऑटोमेटिक उत्तर मिलेगा। लिख रहा है ईश्वर, आत्मा और धर्म। पहला देखिए सेट करिए ल, ईश्वर, आत्मा और धर्म तथा अपनी आत्मा में मिले हुए ईश्वर। अच्छा, दूसरे वाले को पढ़िए, ईश्वर, आत्मा और धर्म को मन, वचन और कर्म से मानने वाले, कर्म, कर्म से मानने वाले, ठीक है, मानने वाले, मानने वाले तथा अपनी आत्मा में मिले हुए ईश्वर के आदेशानुसार जीवन में लोकहित के कार्य करने वाले जन ही आस्तिक जन हैं और वे ही प्रभु को प्यारे हैं। भैया एक पूरा लाइन हमने ऐसे ही सेट कर लिया तो दिमाग में बैठ गया, ठीक है। तो पक्का है कि अंतिम में क्या चाहिए था, वह वाली लाइन से परफेक्ट उत्तर निकल के आ रहा है। मुझे लग रहा है कि इस पे नहीं होगा, एक बार आप भी चिंतन मनन कर लीजिएगा, कहीं गलत होगा तो परेशान मत होएगा, ठीक है। कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपका उत्तर एक बार चेक कर लूंगा, ठीक है। देखिए थोड़ा सा स्पीड में पढ़ा रहे हैं क्योंकि टाइम भी जा रहा है और देख रहा हूँ कई लोग परेशान भी हो रहे हैं। तो याद रखिएगा इस सवाल में सही उत्तर क्या आ गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर दो आ गया, ये आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़िए, लिख रहा हमारी कसौटी पर वह साहित्य, आइए यहीं से सेट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। शुरुआत में देख लेते हैं, वह साहित्य करा र को लगाइए, खरा उतरेगा जिसमें उच्च चिंतन हो, ठीक है, सही बैठ रहा है यार। यह को लगाइए एक बार, साहित्य जीवन की सच्चाइयों का प्रकाश हो, नहीं यह तो पक्का नहीं होगा, र वाला ही होगा। अब र पे देख लेते हैं क्या आएगा। चलिए र को लगा के देख लीजिए, हमारी कसौटी पर वह साहित्य खरा उतरेगा जिसमें उच्च चिंतन हो। और इसके बाद कर रहा है र के बाद क्या कर रहा है, अच्छा र के बाद कर रहा है ल को, अगला लाइन चेक कर लो यहां पर, ठीक है, अगला वाला चेक कर लो, ल लगा लो, ठीक है। वास्तविक चिंतन, उच्च चिंतन हो, उच्च चिंतन हो, गति संघर्ष नहीं, बेकार है, ठीक है। र के बाद ल नहीं होना चाहिए, र के बाद ल नहीं सेट हो रहा है, ठीक है। र के बाद वह सेट करिए, ठीक है, खरा उतरेगा जिसमें उच्च चिंतन हो, स्वाधीनता का भाव हो, सौंदर्य का सार हो, हो सकता है सौंदर्य का सार हो, ठीक है। यह वाला क्या हो सकता है अगर इसको सेट करें तो, करा चिंतन हो, जीवन की सच्चाइयों का प्रकाश हो जो हम में, नहीं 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 ये भी नहीं। तो फिर से दोस्तों ऑप्शन नंबर दो नजर आ रहा है, एक बार चेक कर लो, ऐसे सही उत्तर लगाना सही नहीं है, ठीक है। पूरी लाइन पढ़ते हैं, हमारी कसौटी पर वह साहित्य, हमारी कसौटी पर वह साहित्य खरा उतरेगा जिसमें उच्च चिंतन हो, स्वाधीनता का भाव हो और सौंदर्य का सार हो, जीवन की सच्चाइयों का प्रकाश हो, जो हम में जो हम में जो हम में गति, संघर्ष और बेचैनी पैदा करे, सुलाए नहीं, क्योंकि सोना मृत्यु का लक्षण है। सोना क्या है? मृत्यु का लक्षण है। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन नंबर दो पक्का आपका सही उत्तर बन रहा है, क्योंकि पूरी की पूरी लाइन इस पर आकर बैठ रही है, ठीक है, पूरी की पूरी लाइन इस पर बैठ रही है, तो ये आपका बिल्कुल सही जवाब बन जा रहा है। चलिए अगला सवाल देखिए दोस्तों क्या लिख रहा है। लिख रहा है यह हमारा परम सौभाग्य रहा है कि रो हंसते रोते भी देखा है नहीं, हमने ऐसी ही एक मूर्त रूप को अपने बीच चलते फिरते नहीं, हमारे मृतप्राय शरीर में नए प्राण, हमारी सूखी हुई हड्डियों में नई मज्जा डाल दिलों को फिर से खिला दिया। ठीक है, आइए पहले सेट करते हैं। कैसे सेट करेंगे दोस्तों, जो तरीका था उसी तरीके पे चलते हैं। थोड़ा लास्ट वाले पे करा दिलों को फिर से खिला दिया। अंतिम में देखिए क्या सेट करें, चाहे र चाहे व चाहे ल व, चारों में चार ऑप्शन दे दिया। करिए सेट, क्या करना, मजबूरी है करना। करा दिलों को फिर से खिला दिया, र पे लगाइए। हमने ऐसे एक मूर्त रूप को अपने बीच चलते फिरते दिलों को फिर से खिला दिया, र नहीं सेट हो रहा है, व को सेट करिए। हमारी सूखी हड्डियों में नई मज्जा डाल दिलों को फिर से खिला दिया है, ल वाला थोड़ा सेट हो रहा है। य को सेट करिए, य हंसते रोते भी देखा है जिसने अमृत की याद दिलाकर दिलों को, अमृत की याद दिलाकर दिलों को फिर से खिला दिया, यानी य वाला भी हो सकता है, ठीक है। और ल वाला को देखिए एक बार, हमारे मृतप्राय शरीर में नए प्राण फूके और मुरझाए हुए दिलों को फिर से खिला दिया। तो देखिए मुरझा, यहाँ देखिए यहाँ खिलने की बात कर रहा है, यहाँ मुरझाने की बात कर रहा है, ये फूलों के लिए होता है। तो देखिए लग जरूर रहा था कि वह भी सही हो सकता है, यह भी सही हो सकता है, लेकिन जो परफेक्ट आंसर होना ना वो होगा ल। क्या होगा दोस्तों, ल ही होना चाहिए, क्योंकि यहां मुरझाने से जो तात्पर्य है ना वो किससे है दोस्तों, फूलों से है। आपने जहां इसको जोड़ा ना ऑटोमेटिक उत्तर बाहर आ गया, ठीक है, क्योंकि अंतिम में ल कहीं है नहीं, इसीलिए मैंने उत्तर क्या कर लिया, आंख बूंद कर मान लिया भैया कि अंतिम में ल की जरूरत है, और यही आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए फिर से देखते हैं अगला सवाल, देखिए ध्यान से, लिख रहा है खिल जाती हैं। अच्छा मैं एक ट्रिक और आपको देना चाहता हूं, हालांकि ये ट्रिक हर जगह काम नहीं करती है, ठीक है, लेकिन फिर भी बहुत स्पेशल ट्रिक है, मतलब बहुत ज्यादा स्पेशल ट्रिक है, ठीक है। सुनिएगा गाइस, अंतिम लाइन का संबंध संबंध ठीक पहले की लाइन से जोड़ने पर कोई कॉमन शब्द मिलता है। कोई क्या मिलता है दोस्तों, कोई कॉमन शब्द देखने को मिलता है। जैसे मुरझाना, अब कौन मुरझाता है, आदमी मुरझाते हैं, फूल मुरझाते हैं, पक्का सर फूल मुरझाते हैं। उसी तरह से देखिए मैं कुछ चीजें सिखा रहा हूं आपको। लिख रहा खिल जाती है, एक बात बताओ क्या खिल जाता है, ठीक है। अब यहां देखो चंद्रमा की किरणें खिल जाती नहीं, चंद्रमा किरणें खिलती नहीं, वो फैलती हैं, ठीक है, लिख रहा है दर्शन मात्र से कुमुदनी खिल जाती है। हाँ, कुमुदनी खिल सकता है क्योंकि कमल का स्त्रीलिंग क्या होता है, कुमुदनी होता है, और फूल खिलते हैं। तो सर पक्का है ना, यहाँ पे क्या होगा, इसके ठीक पहले ल होगा, अंतिम में ल कहाँ लिखा है, यहाँ पर लिखा है, और अंतिम में ल यहाँ पर लिखा है, मतलब बाकी के दो ऑप्शन तो गलत है ना, इतना तो पता चल गया ना, ठीक है। और ऊपर से क्या करेंगे, वैसे ही मिलान कर लीजिए, ठीक है। आइए क्या लिख रहा है, कुमुदनी, कुमुदनी तो जल में रहती है, बिल्कुल सही है। और यहां कह रहा है कि कुमुदनी या उसका प्रेमी चंद्रमा, बक गलत है यार, ये कहां आ जाएगा। कुमुदनी जल में रहती है क्योंकि यह कमल का स्त्रीलिंग है कुमुदनी, तो कुमुदनी जल में, कुमुदनी तो जल में रहती है, उसका प्रेमी चंद्रमा आकाश में रहता है, लेकिन चंद्रमा की किरणों, चंद्रमा की किरणों के दर्शन मात्र से कुमुदनी खिल जाती है, ठीक है। ये एकदम परफेक्ट लाइन बैठ गया। जो यहाँ लिखा हो ना, कोई एक ऐसा शब्द पकड़िएगा वो कॉमन होता है और वही लाकर जोड़ देता है और फटाक से आपका उत्तर क्या हो जाता है, बाहर आ जाता है। आइए ट्राई करिएगा, मिलेगा आपको ऐसा चीज, ठीक है। क्या लिखा दोस्तों, प्रस्ताव रख सकता है, समझिएगा प्रस्ताव से जुड़ा ही कोई शब्द होगा जो यहां छिपा होगा, बड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कर अध्यक्ष की अनुमति से किसी भी प्रस्ताव नहीं, लोकसभा का कोई भी, लोकसभा का कोई भी सदस्य अच्छा, और कह रहा है सार्वजनिक महत्व के मामले पर अच्छा, आधे घंटे की बहस के लिए। क्या करेंगे दोस्तों यहां पर, तो याद रखेगा प्रस्ताव के लिए एक शब्द होता है, जरूरी शब्द क्या है, अनुमति। प्रस्ताव के लिए अनुमति जरूरी शब्द है ना। देखिए यहां पर अनुमति यहां मिला ना, पक्का अंतिम में वह आएगा, पक्का अंतिम वह आएगा, इससे जुड़ा हुआ ये कोई ना कोई शब्द मिलेगा, बस उसकी पहचान करिए, उत्तर बाहर होगा। अंतिम में वह कहां लिख रहा है, यहां पर लिख रहा है ना, उत्तर ये होगा भैया, आप चेक कर लो, पढ़ लो, मैं डंके की चोट पे बता रहा हूं, उत्तर यही होगा, आप पढ़ लो खाली। आओ देखते हैं कर करके। लेकिन आप प्रश्न पूछने तथा काम रोको प्रस्ताव के अतिरिक्त आधे घंटे की बहस के लिए सार्वजनिक महत्व के मामलों पर लोकसभा का कोई भी सदस्य अध्यक्ष की अनुमति से किसी भी प्रस्ताव, किसी भी प्रस्ताव को रख सकता है। तो याद रखिएगा पक्का है कि उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो होगा इस सवाल के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। बस अंतिम वाली लाइन पकड़ करके ना दोस्तों बाहर निकाल दो, ऑटोमेटिक आपका जवाब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलो फिर से आओ सेट करते हैं। लिख रहा है संयोग, अंतिम पकड़िए, आशावादी प्रचार करना पसंद करते हैं, ठीक है, आशावादी प्रचार करना पसंद करते हैं, कर दीजिएगा, पसंद करते हैं, ठीक है। अब देखिए प्रचार करना पसंद करते हैं, यहां पे क्या सेट किया जाए, अंतिम में क्या लिखा है, यह वाला सेट कर सकते हैं, करिए सेट करा, किंतु प्रायः सभी ज्ञानवान लोगों का नहीं, ज्ञानवान लोगों से मतलब नहीं है। और देखिए यहां तक कि कोई मतलब नहीं, उन लोगों का जो कुछ कारणवश आशावादी प्रचार करना पसंद करते हो, किंतु अति संभाव्य दृष्टिकोण केवल मेरा ही नहीं है। यहां थोड़ा सा पहले वाली लाइन से जोड़ के देखिए एक बार, संयोग से यह निराशावादी, संयोग, अब देखिए निराशावादी जो शब्द है ना, इसी से कोई जुड़ता शब्द मिलेगा, जैसे इसके ठीक पहले का शब्द दोस्तों आशावादी से जुड़ता हुआ मिलेगा, ठीक है, लेकिन दिख नहीं रहा है। तो आइए, संयोग से यह निराशावादी, निराशावादी अगर हम ल को लेते हैं, उन लोगों का जो कुछ भी कारणवश नहीं सेट हो रहा है, वह लेते हैं तो वह लेते हैं तो संयोग से यह निराशावादी किंतु अति संभाव्य दृष्टिकोण केवल मेरा ही नहीं है। अच्छा, और अगर हम यह लेते हैं तो यह मतलब ये कि संयोग से निराशावादी किंतु प्रायः सभी ज्ञानवान लोगों का भी है, यह भी नहीं सेट हो रहा है। तो बहुत ध्यान से दोस्तों पढ़िए और सेट करिए, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, क्या होना चाहिए, नीचे से ही सेट कर लीजिए। नीचे वाले में क्या कर दें, नीचे वाले में करा यह को सेट करिए, किंतु प्रायः सभी ज्ञानवान लोगों का भी आशावादी प्रचार करना पसंद करते हैं। अच्छा, और लिख रहा है अगर ल ले लें तो उन लोगों का भी जो कुछ कारणवश आशावादी प्रचार करना, उन लोगों का भी जो कुछ कारणवश आशावादी प्रचार करना पसंद करते हैं। अंतिम में ल, अगर हम ल को अंतिम में रख लेते हैं तो ल के ठीक पहले हम क्या रख सकते हैं, चलिए ल यहाँ पे था, हम इसके ठीक पहले क्या रख सकते हैं, आप र रख सकते हैं, र यानी ल के ठीक पहले र, इसके ठीक पहले र, यहाँ तक कि उन लोगों का भी ये सेट हो रहा है, यहाँ तक कि उन लोगों का भी जो कुछ कारणवश इसी सेट करके देखते हैं एक बार, किंतु प्रायः सभी ज्ञानवान लोगों का भी है, यहाँ तक कि उन लोगों का भी जो कुछ ये भी सेट हो रहा है। ठीक है, यानी य र ल र य ल र य ल र य ल य र नहीं, ल र य नहीं, यानी ऑप्शन नंबर दो एक बार चेक करिए, ऑप्शन नंबर दो आई थिंक बैठ रहा है। थोड़ा सा कठिन होता है, देखिए कोई टीचर गूगल थोड़े है, कई लोग मुस्कुरा रहे होंगे नितिन सर कितना धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, खुद फंस गए क्या। अरे यार टीचर कोई गूगल थोड़े मशीन नहीं है, हम रट के नहीं आए हैं, हम भी आप ही की तरह हैं, हमें भी पढ़ना पड़ता है, समझना पड़ता है, बिठाना पड़ता है, हम भी परीक्षा देंगे तो हमें भी समय लगेगा। क्या समझ के रखा आप लोगों ने कि गूगल है? अरे भाई एक एक शब्द की बात थोड़े ऐसे वाक्य वाले चीज है तो थोड़ा सा समय तो देना पड़ेगा ना, बिना समय दिए कोई रट्टाफिकेशन वाली तरीके चीजें थोड़े है कि मतलब ऐसे कोई आए और कुछ भी रट के रख के चला जाए, ऐसा नहीं है, चीजें आपको समझना पड़ेगा। एक बार सेट करिए, संयोग से यह निराशावादी किंतु अति संभाव्य दृष्टिकोण केवल मेरा ही नहीं है, किंतु नहीं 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 नहीं, ये भी नहीं सेट हो रहा है। ठीक है, संयोग से यह निराशावादी, इसको सेट करिए, उन लोगों का भी जो कुछ कारणवश, ये भी नहीं सेट हो रहा है, पक्का गलत है। और देखते हैं, इसको सेट करिए, किंतु संयोग से यह निराशावादी किंतु अति संभाव्य दृष्टिकोण केवल मेरा ही नहीं है, ये भी नहीं सेट हो रहा है। इसको सेट करिए, संयोग से यह निराशावादी किंतु नहीं, इस पे दोस्तों स्टार लगाइए, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, सेट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। और जब तक सेट ना हो ना तब तक कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और मुझे लग रहा है टाइम थोड़ा सा जा रहा है, तो एक बार आप कमेंट करके दोस्तों आप इसका जवाब दीजिएगा, और नहीं आएगा तो फिर मैं अगली क्लास में आपको क्लियर करा दूंगा, क्योंकि जो सेंटेंस दे रहा है ना बैठ नहीं पा रहा है, ठीक है। और ज़बरदस्ती का बिठाना, क्योंकि चारों ऑप्शन मैंने ट्राई कर लिया और मुझे किसी पर भी दोस्तों या तो हो सकता है कि टाइपिंग करते समय ना कोई आशावादी को निराशावादी लिख दिया हो, उसकी वजह से भी शब्द क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, उसकी वजह से। अब जैसे कोई आपसे कहते हैं आप घोंसले में रहते हैं, ठीक है, तो वो सही नहीं है। उसी तरह से दोस्तों हो सकता है कोई शब्द इधर उधर हो गया हो, आशावादी निराशावादी, कुछ ना कुछ मिस्टेक दोस्तों नजर आ रहा है, जिसकी वजह से का, कायदे से ये सेट नहीं हो पा रहा, अन्यथा बहुत आराम से इस तरह की चीजें हो जाती। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं, ज्यादा समय मत बर्बाद करें। परीक्षा में भी इस तरह के कोई सवाल आपको बहुत परेशान लग, करने लगा तो उसे छोड़ करके पहले बाकी के सवालों को हल करिए, जब बचा हुआ समय रहता उसमें उसे हल करने का प्रयास कीजिए। लिख रहा साक्षात्कार, साक्षात्कार बहुमूल्य पक्षों को, बिल्कुल सही है, यानी ये कर सकते हैं। साक्षात्कार बहुमूल्य पक्षों को साहित्य की एक ऐसी विधा है, बहुमूल्य पक्षों को साहित्य की एक ऐसी विधा है साक्षात्कार के उसके जीवन के, जिसमें किसी चर्चित और प्रेरक व्यक्ति का प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया जाता है। आइए इसको सेट करिए दोस्तों। लिख रहा पीछे सेट करना शुरू करिए, लिख रहा प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया जाता है। अंतिम में क्या लगा सकते हैं, पहले वह लगा के देखिए। लिख रहा है जिसमें किसी चर्चित और प्रेरक व्यक्ति का प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया जाता है। अच्छा, ल लगा के देखिए, साक्षात्कार करके उसके जीवन के प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया जाता है। ल एकदम अच्छा सेट हो रहा है। र को सेट करिए, साहित्य की एक ऐसी विधा है प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया जाता है, ये तो पक्का नहीं होगा। ल, ल वाला हो सकता है। देखिए यहाँ पे ल दोस्तों बहुत अच्छा सेटिंग में आ रहा है ल। अब ल सेट में आ रहा है तो ल के इसमें चेक कर लीजिए कि पहले वाले में क्या सेट हो सकता है। साक्षात्कार, साक्षात्कार बहुमूल्य पक्षों को, ये सेट हो पा रहा है कि साक्षात्कार जिसमें किसी चर्चित और प्रेरक व्यक्ति का, नहीं ये वाला नहीं दोस्तों, मुझे लगता है ऑप्शन नंबर दो इसके लिए आप सेट कर सकते हैं, ठीक है, उनतीसवें में, सॉरी दो नहीं, ऑप्शन नंबर चार नंबर सेट करिए, आपको मिल जाएगा। साक्षात्कार बहुमूल्य पक्षों को साहित्य की एक ऐसी विधा है, साक्षात्कार बहुमूल्य पक्षों को नहीं, साक्षात्कार ऐसे करिए, पहले एक नंबर हो गया साक्षात्कार, ठीक है, इसके बाद आ जाएगा र, साक्षात्कार साहित्य की एक ऐसी विधा है जिसमें जिसमें किसी चर्चित और प्रेरक व्यक्ति का प्रेरक व्यक्ति का प्रेरक व्यक्ति का साक्षात्कार करके उसके जीवन के बहुमूल्य पक्षों का बहुमूल्य पक्षों का प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। तो र व ल य, र व ल य कहां से सही होगा बताइए? हम ऑप्शन पे बिठाएंगे कैसे सही होगा बताइए? पांच बार इसी को पढ़ता कहां से उत्तर निकलता। अब देखिए अपने मन से बनाना पड़ रहा है क्योंकि चारों ऑप्शन में है ही नहीं। तो दोस्तों ये आपका परफेक्ट आंसर होगा। हो सकता हो पिछले सवाल में ऐसा ही कोई इशू रहा हो कि यहां पर हो कुछ और और हम लोग किसी और पे ढूंढ रहे हो, ठीक है, तो भैया कैसे सही होगा आप बताओ ना, कभी हम इसको सही नहीं कर पाएंगे, है कि नहीं? तो एक बार इसको देखा करिए, इस तरह से हो गया सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है एक, एक दिया है, एक राष्ट्रीय चेतना है कि समष्टि ही लेकर रहने वाले व्यक्तियों भौगोलिक सीमा में है, ठीक है, देश है, ठीक है। अब इसमें सेट करिए, अंतिम में क्या हो सकता है, भौगोलिक सीमा में देश है, लेकर रहने वाले व्यक्तियों देश है, नहीं, की समष्टि ही की समष्टि ही देश है, एक राष्ट्रीय चेतना देश है, एक देश है, नहीं, ऐसे नहीं हो सकता। देखिए इसमें क्या कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, सीमा में देश है, व्यक्तियों तो हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता कि समष्टि लग रहा है दोस्तों, तो अंतिम में र लग रहा है, ठीक है, अंतिम में र लग रहा है तो दो ऑप्शन कट हो सकते हैं और र के स्टार्टिंग पॉइंट चाहे यह हो सकता है चाहे वह हो सकता है। एक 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 राष्ट्रीय चेतना, एक एक राष्ट्रीय चेतना नहीं बैठ रहा है, एक भौगोलिक सीमा में बैठ रहा है, एक भौगोलिक सीमा में, यानी इसके बाद हम वह वाला बोल दें, एक भौगोलिक सीमा में, में एक भौगोलिक सीमा में एक राष्ट्रीय चेतना, यानी यह बोल दें इसके बाद हम एक भौगोलिक सीमा में एक राष्ट्रीय चेतना लेकर रहने वाले व्यक्तियों व्यक्तियों की समष्टि ही की समष्टि ही देश है, ठीक है, यानी व य ल र, व य ल र, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, व य ल र, ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों यहाँ पर आपका सही बनेगा। एक बार आप बिठा लीजिएगा, मैंने अपने माध्यम से दोस्तों बिठा लिया अच्छे से, ये मुझे सही नजर आ रहा है, इसे याद रखेगा। और तीस सवाल दोस्तों यहीं पे आपके समाप्त हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। थोड़ा सा टेक्निकल चैप्टर था, बहुत सारे बच्चों को पसंद भी नहीं आया होगा, खैर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसे पसंद आया किसे नहीं आया, आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है ये जरूरी है, ठीक है। और Study91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारे विषय आपको पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं का हैंड रिटन नोट्स है जिन्हें आप परचेज कर सकते हैं हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त होती है, मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.